हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बेक टू पीए सी पाई स्टूडी सर्कल, माइ नेम इस तबर्सुम और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जिसका कोड है 225, उसके चाप्टर नमबर वन के मोस्ट इंपोर्टन प्रस आंसर, जो की एक्जाम के पॉइंट ओफी से काफी इंपोर्टन है, तो चाहिए आप अपरल सेशन वाले बच्चे हो या फिर ऑक्टूबर में आपको एक्जाम देने हो, दोनों ही सेशन के बच्च आपके नोट्स प्रोपर तरीके से बने हुए, दिस्क्रिप्शन बोक्स में जाएए और वहां से तयार कर लीजे, बाकि अगर आपको यह नहीं पता है कि पेंटिंग का पेपर कैसा आएगा, पेपर का पैटर्न क्या है, तो वो वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप् इसकी डेमो वीडियो देख करके आप किसी भी कोर्स में अन्रोल कर सकते हो, जो काफी अफोडेबराग के लिए होगा, नाओ लेट्स केट स्टाटिड, तो जो हमारा फर्स्ट क्वेस्टन है वो हम लोग देख लेते हैं अभी, ठीक है, तो चैप्टर का जो नाम है पहले आ आप पर डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगी, वहां से आप प्रोपर नोट्स भी बना सकते हैं, क्योंकि यहां पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, इसके इंपोर्टेंट क्वेस्टन प्लस आंसर्स, तो देखे जो हमारा फर्स्ट क्वेस्टन है वो आपके सामने है सिंदुघाटी सब्यता के कारियों का संगशेप में वड़न करना हैं, लेज़ हम बात करें सिंदुघाटी के बारे में तो यहां से 90 परसेंट आपका एक क्वेस्टन एग्जाम में जरूर पूछा जाता है, ठीक है तो इस क।्ष्टन को isto करने से बहुत जब ध्यान से दे सब्वेता है पहले किसको माना जाता था वैदिक सब्वेता को लेकिन जब 1920 में पुरा तत्व वेता उन्हें खुदाई की तो और में कुछ एसे साक्षे से उने प्राफ्त हुई जिसके आधार पर निष्चित हो गया कि वैदिक सब्वेता से पहले भी ऐक सब्वेता थी कौन सी सब्वेता की वो थी कि सिंदु वासी जो है, वो कला के अनुरागी थे, मतलब जो सिंदु घाटी सब्यदा के जो लोग थे, उनको कला से बहुत प्रेम था, किसे ये चीजे पता चलती है, जब कुदाई में प्राप्ट चीजे मिली, जैसे की मूर्तिया मिली, खिलोने मिले, आप भूशर मिले, त वास्तु कला में उनकी रूची थी, उनको इंट्रेस था, और उनको इस चीज में दक्षिता प्राप्ति थी, वो बिल्कुल लिपुर थे, तो ये तो हो गया सिंदु घाटी सब्यता के कार्या, जो आपने हाँ पर देखे हैं, अभी मैं हाँ आपको नेक्स कोईशन दिखा ऑल पर तो हम चीज कैसे पक्रापा Le Snатьly Rifkel, कि जो यो एक पर दिखी में नाश्टी रेकिक्कि जो एक पर में पर देखे हैं, अगर 안को पर देखे हैं, कि जापे आप के बारे में देक्रें साबी कीशन क्यों को गया है, मैं पर देखे हैं मैं और अच्छी अपर जया है, नि हम देखते हैं कि उसके हाव भाव क्या है शौट में आपको बताना है तो देखो अध्याय में प्रस्तूत मतलब आपके इस लेसन के अंदर एक नाश्ती हुई लड़की जिसको हम निर्त्य करती हुई लड़की भी कहते हैं तो उसका चित्र है यह जो चित्र है मोहन जोडारो से प्राप्त किया गया है कहां से मिला है मोहन जोडारो से ठीक है यह आपको ध्यान रखना है और यह मूर्ती देखने में बहुत ही पतली और लंबी है मतलब यह जो नाश्ती हुई लड़की की मूर्ती है बहुत ही पतली सी है और काफी लंब लंबी है यह जो शारीरी आकर कपड़े नहीं है ठीक है और वहीं उसके बाई हाथ में लगबक कंदों तक चूडियां पहनी हुई दिखाई दी हैं क्या दिखाई दी गई हैं चूडियां पहनी हुई और इसके केश को जूडों के रूप में दर्शाया गया है मतलब जो इसके बाल है उसका एक जूडा बन जाता है अब अगर हम गुपत की बात करें तो उसको सोने का युग भी कहा जाता है तो हमारे भारत के थिहास में गुपत यूग को स्वननिम अथवा पृटिष्ठित मतलब बहुत ही अच्छा यूग को माना जाता है उसको सवर्णियों क्यों कहा जाता है तो इसका अंसर क्या है कुशार समराज्य के पतन के बाद मतलब जो कुशार समराज्य का पतन हो गया डिक्लाइन हो गया तो उसके बाद जिस नए राजवन्षों ने भारत में अपनी सक्ता जमाई थी जिस नए ने कला को अपना सनक्षर्प्रदान करते हुए मतलब वह भी कला प्रेमी थे और उन्होंने कला को सनक्षर्प्रदान की और इसे उन्नती के शिखर तक पहुंचा दिया that means गुप्त-युग में कला को एक नई उचाई मिली और एक नई पहचान मिली तो गुप्त-काल में यानि विश्व के एतिहास में अधविति है। जिनका कुई मुकाबला नहीं है। मतलब गुब्तकाल में इतनी सारी देवि देवताओं की सुंदर सुंदर कुफचूूरत मूर्तिया बनाई गई। जिनका जो है बहुत ही नाम है अपनी जगह पर अपना बहुत ही जगह है इतिहास में इनकी गुप्तकाल में बुद्ध एवं बौधी सत्मों के अलावा कौन-कौन थे वैशनव थे शैव, जैन, इत्यादी ये सारे संप्रदाई की भी मूर्तिया बनाई गई ठीक है तो इन पर अपनाई गई गई और संभवत है उप्यूक्त वैक्त उलेखने विशेष्टाओं के आधार पर और जितनी भी विशेष्टाएं हमने देखी है इनके आधार पर ही गुप्तकाल को प्राचीन भारते इतिहास का स्वर्णिम युग कहा जाता है मतलब सोने का युग कहा मां जाता है तो यह हो गहा हमारा थर्ड' question अल्वल सीदॉर conf estrus थाor question वो हरुड धंपा स्वेता के बारे में है इसंकी definition करने को आप से कहा गया है हरुडपा स्वेता से आप क्या समत्ते हैं हरुडपा स्वेता का मतलब क्या है अ कैल आपको बताना है थीक है देखो हडपा सब्वेता भारत की प्राचीन सब्वेताओं में से एक मानी जाती है, प्राचीन तम का मतलब बहुत पुरानी सब्वेताओं में से एक मानी जाती है, कौन सी सब्वेता हडपा सब्वेता, यह सब्वेता उनीस सो इस इस वी की खुदाई के बाद प्रकाश में मतलब जब 1921 में खुदाई की गई तो उसके बार पता चला कि हावे कोई हडपा सब्यता भी थी जो की बहुत ही ज़्यादा प्राचीन है सबसे पहले इसकी खुदाई पंजाब के पस्चिमी भाग में इस्तित हडपा नाम के स्थान पर हुई यही कारण है कि इसे किस नाम से बुलाया जाता है इसको हडपा सब्यता कहा जाता है इसके बाद कालंथर का मतलब इसके थोड़े ठाइम बाद इसकी टाइम पीरिड बीचता गया जब इसकी कुदाई सिंदु नदी के समीप मोहन जोद्रों में हुई मतलब इसके बाद फिर से इसकी कुदाई हुई और कहा हुई सिंदु नदी के बराबर में मोहन जोदाडों में हुई तब इसे फिर सिंदु सभ्यता भी कहा गया तो देखो सिंदु सब्वेता भारक की एक बहुती प्राचीन सब्वेता है हमने उपर में पढ़ ली है यह चीज जिसका पता खुदाईयों के बात चला जैसे जैसे खुदाईया होती गई उसके बात पता चला के जो हरपा सब्वेता है जो सिंदु सब्वेता है वो बहुती पुरानी सब्वेता है ठीक है उत्खनन में ही प्राप्त अविशेश हों जैसे कि मूर्तियों मोहरों बरतनों आबोशरों इन चीजों को देखकर वज़ा चलता है कि यह जो सिंदु घाटी के लोग थे यह कला कोशल में दक्ष थे मतलब पूरे एक्सपर्ट थे यह लोग कला प्रेमी थे कला कोशल में एक्सपर्ट थे मूर्तिय बनाने में यह लोग बिल्कुल निपुर थे विशेश कर मूर्तियों की जो सजीवता है और सभाविकता वो बड़ी अनुकरणिया है मतलब सिंदु घाटी सब्वेता से जितनी मूर्तियां प्राप्त हुई है वो अपन अपने आप में क्या है वो अपने आप में ऐसी लगती है बिल्कुल जैसे सजीव हो बिल्कुल सभाविक हो तो इससे पता चलता है के सिंदु घाटी सब्वेता के जो लोग थे वो बहुत ही कला के प्रेमी थे चले नेक्स्ट कोशन नमबर 6 है के कला के छेतर में अशोक के योगदान का वर्डन कीजिए मतलब जो अशोक थे कला के छेतर में उन्होंने किस तरीके से अपना कॉंट्रूब्यूशन दिया किस तरीके से योगदान दिया अब अशोक के बारे में बात करें तो अशोक को मोर्यवंश के महानतम शार्षकों में से एक माना जाता है ठीक ह उसने अपने शाषनकाल में बहुत सारे करात्मक निर्मान कार्ये किये बई कला के प्रेमी थे तो जब उनका टाइम पीरिड चला अशोग का जब उन्होंने शाषन किया तो बहुत सारे ऐसे काम किये जिससे कला को और जदा प्रोसाहन मिला और करात्मक निर्मान उन्होंने का किये इसके लावा अशोग ने अपने शाशनकाल में बहुत सारे स्टूपों और समारकों का निर्मान कराया अशोग अपने स्टूपों और समारकों की ने भी बहुत ही फेमस है तो उन्हों की अनुकृतियां यह संसार की सुंदर वस्तूं में से हैं और संभावत है कला के इस अदभूत प्रदर्शन का श्रे अशोग को ही जाता है तो यह कला के छेतर में जो योगदान दिया था अशोग जी ने उसके बारे में हमने पड़ा है अभी हम लोग देख लेते हैं एक्सक जिसर अप्रशन नंबर 7 और सारनाथ के सिंह शीर्ष पर हैं जो सारनाथ का सीईट यह है उसके बारे में आपकोदाना है ज्मोर्यकालीन शाषक एक ऐसा शाषक हुआ जिसने निर्मान कला पर सबसे जाधा ध्यान दिया अशोग के वारे में बात करे हैं किए उन्हों नेही सारनाथ सेहिर्स शीर्ष उन्हों नहीं बनाया था तो मोर्यकालीन शाषा कशोक थे और अपने टाइम में उन्होंने इकलोते वह शाषक थे जिनोंने निर्मान कलापर सबसे ज़्यादा ध्यान दिया था थिक है उसने अनेंक स्थंभों स्थूपों इनका निर्मान करवाया और उसके द्वाना निर्वित स्थंवों में जो सारनात का स्थम्भ है वो सबसे ज़्यादा फेमस माना जाता है और वो सबसे ज़्याद उसकी तारीफ कि जाती है, एड्मायर किया जाता है उसको इस इस्तंब को अशोक ने तीसरी शताबदी इसापूर में सारनाथ के हिरन पार्क में म्रगा दवा में स्थापित किया था जिसे 1905 इसवी में पुरा तत्व सर्वेशन विभाग ने खोद कर फिर बाहर निकाल लिया था आपने सिक्के जो होते हैं जो इंडियन करिंसे हमारी इस पर भी देखे होंगे के सारनाथ का जो मतलब शीर्स है वो दिखाई देता है ठीक है अब इसके अलावा क्या है क्यों जो है सटाय हुए चालो दिशाओं की और मूं की ये बैटे हैं सिंगो के मस्तक पर महाचर्म चक् पर इसी पर चार पशुओं चार कॉंगो से पछुओं हैं गज आश्व बैल और सिंग ही आकर्तियां उतकिन्ड है इनमें हाथी बुद़् के गर्भस्त होने का बैल उनके जनम का आश्व गरहत्यक का और सिंग सार्भ भॉब सक्ता का प्रतीक है मतलब जिन चार पशूओं तरे रिषा को बिखाए गाया है जिनको हम् करना ब 토रे बमें पाषव दिहान रखनी है उनलह दहां है पेल सब्सेटरर बुर्त विद्ज इन्यामन का दीए उन्हें पर शचूरों करन पंदे घ़ांतोिन, ठाशी, उन्हे नों हो जो सब्सेटर को बुद्ध जीने उसका प्रतीक है और जो श्तिंग है न सारुभूम सत्ता का प्रतीक है चलिए यह हमने देखा है के साधनात का जो स्तिंग शीर है उसके बारे में हमने जाना है next question हम लोग देख लेते हैं next question है साची के महा स्टूप की विशेस्ताओं का वर्णन आपको करना है साची का महा स्टूप जो अपने आपने काफी important question बन जाता है इसके बारे में भी आपको ज़रूर पता होना चाहिए अशोप ने अपने शाशनवदी में बहुत सारे स्टूपों विहारों तथा स्टंबों का निर्मान करवाया था यह उपने उपर भी पढ़ लिया है previous question में भी जिनमें साची का महा स्टूप खाली स्टूप नी है टोंग शाशकों तूप ने फिनिश किया स्टूप मध्याप्रदेश के में सहें तूप ने में भ्लूप पथर से निर्मित निर्मित उस टूप के चारों और पथर की वेधिकाइं बनी हुई है तीक है किस б常 व्यृत व कवा मास्तूप बना हुआ है और इसके चारों और पथारों की वेदिका बनी हुई है और इनमें चार तोरन द्वारवी है तीक है रास्ते भी है द्वारवी है इसमें चलिए सांची के मास्टूप के बारा में देखा है आप नेर्मान के निर्माण पूजा, उपासना, भजन, कीर्तन और धर्मिक चर्चा के hostbecależy किया जात है उसे क्या कहते हैं उसे कहते हैं चैत्य ठीक है यानि उनकुफाओं निर्मारत पूजा उपास्ना भजनकी इरत धार्मिक चरचाओं इन चीजों ल्मूब्ट रहते हैं उसको बोलते हैं चैत्य और विहार विहर भिक्षुकों के रहने तथा अध्यान करने के इस capture विहार में विख्षुक रहते हैं वहां पर अध्यान करते हैं और वहां पर रहते हैं उसको बोलते हैं विहार तो चैत्वीर विहार हमने दोग में डिफरेंशियेट कर लिया है Now let's see the last and final question of this video जो कि हमारा question number 10 होगा अजन्ता की चितरकला की विशेष्टाओं के बारे में ये भी आपको ज़रूर पता होना चाहिए तो अजन्ता की चितरकला की विशेष्टाओं का वर्णन आपको यहां पर करना है देखो अजन्ता की चितरकला भित्ती चितरकला मानी जाती है अजन्ता की चितरकला भित्ती चितरकला मानी जाती है इस चितरकला की अपनी कुछ विशेष्टाओं हैं अपनी ही कुछ खासियते हैं अजन्ता की चितरों की विशेष्टा उनका भाव पक्ष है ठीक है उनका भाव पक्ष है यत्पी यहां के चित्रों की प्रस्तुती में विभिन समयों में विभिन कलाकारों ने योगदान दिया है मतलब जो अजन्ता की चित्रकला है उसमें अलग-अलग टाइम में अलग-अलग चित्रकारों ने अपना योगदान दिया है लेकिन में कलाकार सभी भाव लिखने में सिद्ध ह स्ट थे मानव श्रीर के सभी अंग भाव में ये भाशा में लिखे गए है अजन्ता के चितिरे स्पष्ट भाशा में लिखे गए हैं बिल्कुल सपष्ट और सीधी भाशा है उनमें नारिया अकृतियों की मनोरम प्रस्तुती देखने योग्या है इसके अलावा जो अजन्ता की गुफाएं हैं वहां हाथें की मुद्राएं बैटने और खड़े होने का ढंग ठीक है मुखर भाशा में लिखे गए हैं सारी चीजें और यहां की गुफाओं में जहां एक तरफ कोमल लालित्यपूर और मोहक पुर्भाव की स्रष्टी की गई है महीं दूसरी प्रकार के चित्र उतने भायाव है और विभत्स भाव प्रकट करते हैं तो यह हमने देखा है अजन्ता की चित्रकला की विशेस्ताओं के बारे में तो यहां पर इस वीडियो में मैंने आपक अजन्ता के चलिए प्रकार का दो आपके शथे समंझ में आ गे होंगे यह पीडियो यह वह रुंद कर आपको मिल चानल पर आपको मिल जाएगी इसका लिंक डिस्क्रिप्शन वोग्स में आपको दिया गया है बारे आपको विशेट कर लेना आप पर वी हो सकता है तारी प प्लस आंसर्स बागी जो है वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेर ज़रूर कर देना एंट फॉर अपकम वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत बूलना बैल आइकोन को प्रस कर लेना तक कि सारी इंपोमेटी वीडियो और लेटेस्ट अप तक एजली पह सकते हों चलिए डू लाइक शेर कॉमेंट अड़ सब्सक्राइब सी यू नेक्स वीडियो लंकी पिस्टिंग इंपाइस वरी थैंक्यू सो मच और गुडबाए